वेल्कम तूं को पोड़काश मैं आमिक के डिवाइसरी की प्रीचेस्टीम से आज हम के लिए देखने के हैं कि जोबल मार्केट कैसा वर्क कर रहा है और आज के देखे लिए क्या एकनोमिकल डेटा रहेंगी जो इंपेट करेंगे को मार्केट को दिखा रहा है वहीं यूरोप इंडेक्स भी माइनस 0.90 डाउन दिखा रहा है निकताई भी 0.40 परसंट से डाउन दिखा रहा है वहीं हम क्रूड औल की बात करें तो क्रूड में भी करीब परसेंट का ड्रॉप है जो 120.70 के करीड कर रहा है वहीं एंजी में कर अच्छे रिकवरी आचे रेकी लाज दो दिन की बहुत बड़ी जिरावर्थ के बाद पूरा कल उसने कल के डेका अल्मोंस 8% के उफर का लॉस्ट करके प्लस में क्लोजिंग आई है तो मुझका भी रिज सब्सक्राइब कर रही है वह भी एक परसेंट की विटनेस दिखा रहा है कि हम स्वयाबीन की बात करें तो कल अल्मोंस्ट लाइव टाइप हाई के काईट चलने के बाद यूस में अभी फ्लैट कर रहा है स्वयाबीन में पॉजिटिव है तो यह भी रॉई प्लैट चल रह चल रहा है जो कि फ्लैट एक कल हमने कच्छी रिकवरी आते देखी ती डाउलर इंडेस्ट वेरी यूरो भी फुड़ा सपोर्टिव ट्रेड करते दिख रहा है कल अफ्टर इसी भी अपडेट आने के बाद यूरो में फुड़ा रिकवरी देखने मिला में सब्सक्राइब कर रहा है जो की फ्लैट है अभी हम बात करें न्यूस की और इकोनामिकल डेटा की कल कैसे क्या रहा और आज क्यार है अब यह वह अपडेट की उन्हों ने उनके स्क्रिट कट है वह अंचेंगी रखा है जिरो पन जिरो पर लेकिन बता है कि जुलाई में वह बढ़ा सकते हैं उससे वह देख रहे हैं मॉर्णी में कल हमने जिसे ले लिया था कि ट्रेलर बैलेंस का चाहिना का डेटा अच्छा आया था तो वह सपोर्ट किया लेकिन हमने अच्छा प्रेशर देखा रिजन बना था कि शंगाई में और एक दिदे के बीजिंग उगरे में लोगडाउन उगरे और कड़े श्यक् अच्छा था बाद में एक ड्रॉप आया नाइक में उपस एंजी की इन्वेंट्री जो 97 बीजियर से बढ़के आई है तो आभी हम आगी का देख लेकर के तेजी में बंद होते देखा शिल्वर वन परसंट डॉन बंद होई परसंट डाउन बंद हुए ता एंजी जैसे मै ने बताया पूरा लॉसेस रिकावर करके तेजी में बंद हो बन परसंट की तेजी से कॉपर सब्सक्राइब परसंट के उपर चल रही है उसने कहीं प्रेशर बनाया और सबकी मैजर आज की इंफलेशन डेटा पर है इंफलेशन के उपर कर दिख रही है है जो कि एक सब्सक्राइब को एग्रेशिव रेट हाइक के तरहां से ले जाएगा तो वह देखते हमाद जेटा कैसे आएगा इसी भी ने बोला है कि वह जो इलाई में 25 बढ़ाएंगे और सब्सक्राइब हो सकते हैं तो उनका कैसा क्या रूप रहेगा वह हमें भी जुला भाइन है वह नहीं हो रही है वह हमें भी सब देख रहे हैं हम सब भी काई बाइन नहीं हो रही है फिर यूदर लॉग्डाउन पोजह पे लगें है तो रहे हैं और वहीं उनका अपडिएज आया कि फञाई बढ़ने जाए है क्योंकि जैसे बहुत्ती जगों पर अभी सब दॉर्मल सिटुएशन है तो वह पर जो प्रड़क्शन है वह थोड़ा एक्पांड होने जैसा है तो वह एक नजपी बन सकता है चंटीमन इंजया तर गोल्ड को हमने इंपोर्ट का डेलिटा आते विए देखा है वह भी बहुत अच्छा भड़के आया है तो हमने देखा है कि लाश्ट में इंपोर्ट ज्यादा हुआ तो प्राइस में हमने देखा तो प्राइस में हमने ड्रॉप आते हुए देखा अब्डेट आए कि शंगाई में नियू कोविड लॉप डाउन लग रहे हैं तो वह कहीना कई सब्सक्राइब कर दोनों बंद में इसका बताया है यह ने 2022 में गोल्ड में ब्रेंड क्रूड के प्राइस का आउट लूप बढ़ाया है उनका कहना है कि सप्रेड डेपिसिट बनी रहेगी एक अपडेट यह भी था सब्सक्राइब जो है वह तीन परसंट से बढ़ा है जो पर दो कि हाई एक मार्च नॉवम बर्प महीने इसके बाद था तो वह थोड़ा सा नेगेटी संटीमेंट कर रहा है प्राइस के पर नेचल जैसमें जो रिकवरी हाई उसका रिजन हम देख लेते कि इसमें जो मेजर रिजन था उसका रिकॉर्ड पावर डिमांड एक्समें इसका बनी भी तो वह एक सपोटीश चरा ओगें लोविंड पावर है और डिकलाइन इंट प्रोडक्शन वह भी एक सपोटीश बना रहा है और जैसे हमने देखा है कि आया पर्सों के निसका ना कहीं वह भी सपोटीश बनेगा आगे चल्की पाईर वह और उनका अपडेट आया है कि तो वहां पे हम देख सकते हैं कि अबी चाइना में डिमांड की अभी नहीं दिक्री है तो वह एक चाइना के महीं मेरे का इंपोर्ट का अपडेट आये जो की 4.4 परसंट से बढ़ा है कि पेरू में कॉपर प्रोडक्शन ड्रॉप हुआ है 1.7 परसंट से तो यह दो जो सेक्टर से इन्होंने कॉपर का डाउंटार का लिमिटेड रखा चाइना से अबडेट आये कि उनकी जो सेंट्रल इंप्लिमेंट करेगी अपने पॉलिटरी पॉलिटी को स्टेंट करने के लिए स्ट को जो कि सपोर्ट करें तो वो एक सपोर्टी बनेगा आगे चलिके जिनक में हमने ड्रॉप आते देखा कि जी साब से लास्ट एक अपते में फड़ा रॉपडाउन हुआ था उसके माद जो आफिस आउट्पूट में फड़ा रिकावडी आने लगी थी तो वो एक सेक्टर बना और जो वह और और उसली में ग्रोफ आउट्लूट है वो श्राइश किया है मतल्स वो भी कम किया है तो वो भी एक नेगेटी सेक्टर बनेगा पुड़े बेसमतल काउंटर के लिए इससे तोड़ा प्रेशर कर सकता है कि अल्यूमिनियम में अच्छा पाते देखा पहले अपडेट आया कि चाइना का जो एल्यूमिनियम आउट्पूट है वह 3.6 पर्शन से यह और यह बढ़ा है जो कि बताता है कि सप्राइश साइड अभी थोड़ी इस हो रही है तो वह अच्छा सकता बना तो जो प्रेशर किया है लोगडाउं के अधर कंसर्स जापान का अल्यूमिनियम स्टॉक्स में हमने अपेल मेने का जॉप डेट आया है मंद और मंद की इसाब से उसमें 2.9 पर्शन का ड्रॉप देखा है जो उसके वज़े से तोड़ आप हो सकते है कि अधर रहा लेकिन वह इसका मेजर इंट नहीं किया जो मेजर नियू स्टिकल अल्यूमिनियम के लिए वो चाइना के अल्यूमिनियम आउर्प कर था शंगाइक क्या लॉब्डाउन का था और जो अभी भी ग्लोबल कंसर्स बने लोडाउन को लेके या दिमांद रिकोवरी वो प्रेशर बीटी है थेंक यू वेरी मच्छ मेरे अंचेत मही है गूद मॉर्निंग एवरीवन माइनम इस शायूक देवनात सिनियर रिलेशन्शिप मैनेजर के डिया अडबाइजरी मुनाय गोबल क्यू और इंडिया नियूस रिलेटर स्टॉक के बारे मैं आज बात कर यूएस में कल एक्रास बेंजमार्क दो से पोने तीन परसेंट का दवाब था डाउ जोन्स सिक्स थर्टी एइट पॉइंट नैस्डैक थी थर्टी टू पॉइंट एस नपी नाइटी सेवन पॉइंट गिरा था कल गिरके बंद हुआ आज सुभा फ्यूचर्स को देखे त नर्मी दिखी 121 डॉलर के आसपा स्टेट कर रहा है इसी में इसी में ब्यास दरे बढ़ाएंगे 0.25% हाइक होगा जुलाई में उसके बाद और एक हाइक होगा उन्होंने जो ग्रोथ के आक्रे दिये है वो जवद्दस डाउन है पहले उनका अनुमान था 3.7% GDP ग्रोथ आ वहीं इंफलेशन का अनुमान बढ़ाया है 5.1% से बढ़ाकर 6.8% किया है आज शाम को एमरीका का इंफलेशन के नंबर्स आने हैं संगाई के कुछ जगा पे लॉकडाउन कर दिया फिर से नए 700 केसेस आये है और हॉंग कॉंग की सिती बहुत खराब है इस बज़े से तेल में थोड़ी नर्मी आ सकती है चाइना का रिटेल इंफलेशन 2.1% है फैक्टरी इंफलेशन 6.4% आया है रेस्ट आप इस देखे तो निकेई 408 पॉइंट कॉस्पी 29 पॉइंट टाइवान इंडेक्स 163 पॉइंट नीचे है वही संगाई फ्लाट एक पॉइंट उपर है है हैंगसें 224 पॉइंट और स्टेट टाइम 28 पॉइंट नीचे है एक स्टी 230 पॉइंट गैप डाउन के साथ 16230 के आसपास खुलने की इंडिकेशन दे रहा है आज का इवेंट कैलेंडर देखे तो यूसे में इंफलेशन के आक्रे आने हैं हमारे डोमेस्टिक बाद अभी कुछ न्यूस रिलेटेट स्टॉक की अगर बात करें तो पहले ही आता है वोल्टास हेवेल्स वर्ल्पूल ब्लूस्टार बीपील यह पांच स्टॉक गौर्मेंट आफ इंडिया ने रिफ्रिजेशन इंपोर्ट को बैन करने जा रहा है यह एक बड़ी खबर ह आई कल डोमेस्टिक कंपणी को फाइदा पहुचेगा इससे इंग्रीन ट्रेट कर सकती है यह पांच स्टॉक भोल्टस हेवेल्स वर्ल्पूल ब्लूस्टार और बीपील बजाज आटो 14 जून को बोड़ बैठक पे शेयर बाइबैक पे बिचार होगा कंपणी के पास 19,000 क और और का कैश है इंग्रीन ट्रेट कर सकती है यह स्टॉक मारास्टर स्कूटर और बजाज होल्डिंग यह दोनों बजाज आटो की प्रोमोटर कंपणी है बजाज आटो की 14 जून को जो शेयर बाइबैक का विचार कर रही है मैसिक बाइबैक है यह उसका रवाफ एफेक् इंग्रीन ट्रेट कर सकती है यह दो स्टॉक भी इनाइटेट स्पिरिट और रैडिकल खैतान पंजाब में लिकर स्पेस में ओवरॉल पॉलिसी में बदलाव किया है यह एक बड़ी न्यूज है इस स्पेस के लिए यह दो स्टॉक ओल्रेडी शॉट रिकोवरिंग के कैंड इंग्रीन ट्रेट कर सकती है यह दोनों स्टॉक ओएनजीसी पुरे हफते अच्छी तेजी के बाद आज थोरी पूल बैक और प्रॉफिट टेकिंग दिख सकती है इंग्रेड कर सकती है आज ओएनजीसी मेरे तरफ से निउस रिलेटेट इतना ही निउस है और निउस के लि के नाम से पॉलो कीजिए रोज सुभे सारे 8 बजे हमरे साथ जूरिए लाइफ मॉर्निंग पॉडकार्स के लिए ठैंक यू